नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए स्टूडेंट्स, कह रहा है in a histogram dash are drawn with width equal to a class interval without having any gap between them. अब बच्चों ध्यान से चेक करिए क्या क्वेश्चन कर रहा है आपसे। कह रहा है कि जब आप histogram बनाते हो तो आप histogram कैसे बनाते हो, अगर थोड़ी सी जगह यहाँ पे मैं आपको बताऊँ तो ये होता है आपका वाई एक्सेस, ये होता है आपका एक्स एक्सेस, ठीक। तो histogram कुछ इस तरीके से आते हैं, ठीक, कुछ इस तरीके से आते हैं, कुछ इस तरीके से आते हैं। तो ये जो इक्वल विड्थ होती है बच्चों, ठीक, यहाँ पे आप class interval दिखाते हो जैसे कि फाइव टू टेन, फिर टेन टू फिफ्टीन, फिर fifteen to twenty and so on to, ठीक। तो इक्वल विड्थ के आप क्या बनाते हो, जवाब है आप बार्स बनाते हो। ये लंबे लंबे रेक्टेंगुलर शेप के, इसको हम क्या बोलते हैं, B A R S bars, ठीक। तो इन्होंने हमसे ये बोला in histogram dash are drawn, dash are मतलब क्या ड्रॉ किए जाते हैं, with width equal to the class interval, जिसकी विड्थ class interval के इक्वल होती है, ठीक है, नहीं class interval नहीं, क्लास साइज के इक्वल होती है या class interval के इक्वल होती है, ओके ठीक है। और इसके बीच में कोई गैप नहीं हम लोग छोड़ते हैं, फाइव से टेन, टेन से फिफ्टीन, इस तरीके से। तो ये बार्स बनाते हैं हम, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है, इसमें मैं आपको क्या ही समझाऊं, ठीक है। सो बार्स समझ रहे हो ना, ये जो रेक्टेंगुलर शेप के ऐसे खड़े हुए हैं इसको हम क्या बोलते हैं, बार्स बोलते हैं, ठीक।